Hello friends, तो आज हम जानेंगे कि I owe you कब यूज करते हैं और कैसे यूज करते हैं तो I owe you का मतलब होता है मैं आपका रिन हूँ और इस रिन को उतारने के लिए मैं आपकी future में कुछ न कुछ मदद करूँगा या इसके बदले में आपके लिए कुछ करूँगा Then, इसके example से clear होता है I owe you a gift for helping me मैं तुम्हारे लिए एक gift लाऊंगा मेरी help करने के लिए I feel I owe you an apology मुझे ऐसा लगता है कि मुझे तुमसे माफी माफी माँगनी है She owed me some money उसे मुझे पैसे उधार देने है मतलब मैं उसने मुझे लिए थे वो वापस नहीं किये I still owe him the 10 dollars मुझे उसके 10 dollars अभी तक देने है I owe my success to him मेरी success का सारा श्रेय मैं उसको देना चाहता हूँ सारा credit मैं उसको देना चाहता हूँ I owe you का use आपको I hope clear हो गया होगा और ऐसी वीडियो के लिए हमारे सब बने रहे हैं